नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका मेरे चैनल पे दोस्तों इंडिया ने फिर से ब्रह्मोज मिसाइल के एंटी शिप वर्षन का टेस्ट किया है अंडमान और निकोबार द्वीफ स्मूग के अंदर आज इसी के उपर बात करेंगे चलिए दोस्तों शुरू करते हैं दोस्तों इंडिया ने जो आज ब्रह्मोज मिसाइल का परिक्षन किया है ये एंटी शिप वर्षन है और इसे इंडिया के एक शिप से ही अंजाम दिया गया है और ये इंडियन नेवी के उस ट्रायल का हिस्सा है जिसके तहत वह बहुत से टेस्ट करती आ रही है इससे पहले दोस्तों पिछले महिने भी कई टेस्ट किये हैं इंडिया ने और लास्ट टेस्ट 25 नवंबर को भी किया था ये इंडियन एर फोर्स ने किया था अपने सुखोई 30 MKI फाइटर जट से इस मिसाइल की स्पीड 2.8 मैक है और ये साउंड की स्पीड से 3 गुना जादा है दोस् दोस्तों इसका वर्टिकली लॉंच किया जाना जिसके तहर दोस्तों पहाड के पीछे भी अगर दुश्मन छिपा हो तो ये मिसाइल 90 डिगरी के एंगल पे सीधा नीचे जाके अटैक करती है ये भी इंडिया नहीं किया था और अभी दोस्तों इसके टेस्ट इसलिए भी क सफलता पाने की कोशिश की जा रही है और दोस्तों आज जो टेस्ट किया गया इसकी रेंज 400 किलोमेटर थी और इसे इंडियन नेवी के आइनस रनवीजे वार्शिप के उपर से अंजाम दिया गया और ये दोस्तों एक राजपूत क्लास का डेस्ट्रोयर शिप है और इस निशाना बनाया गया जो कि दोस्तों मैकसिमम रेंज के उपर था और उसे पिन पोइंट एकुरेसी के साथ में हिट किया गया तो दोस्तों ऐसे में ये बार बार टेस्ट किया जाना और इसकी सफलता दिखाता है कि इंडिया का मिसाइल मैनिफैक्चरिंग के अंदर कितना बड़ा नाम हो चुका है और कितनी सफलता वह पा चुका है और दोस्तों इन टेस्ट के पिछे एक रीजन ये भी है कि भारत इस मिसाइल का एक्सपोर्ट भी करना चाहता है और फिलिपिन्स की न्यूज के अंदर अब ये चल रहा है कि वह इंडिया से ब्रहमोस मिसाइल ख सकता है धन्यवाद जैहिन